नमस्कार दोस्तों, Avi Mak यूट्यूब चैनल में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे MOST IMP सवाल-जवाब पार्ट-11, जो सभी एग्जाम के लिए ये MOST IMP रहेंगे। तो आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो कहाँ हुई थी? बोध गया में। कहाँ पर यह स्थित है? बिहार में। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद ने। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? गुरुमुखी लिपि है। कौन सी लिपि है? गुरुमुखी। और अगर हिंदी का पूछे तो देवनागरी लिपि है। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? जो मुख्य भूमि है, जो भारत का मैप देखते हैं उसमें जो मुख्य भूमि है उसका दक्षिणतम किनारा है कन्याकुमारी, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? अरुणाचल प्रदेश में। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? मधुमेह में। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? आसाम राज्य का। दोस्तों, वीडियो एंड तक देखिएगा, लास्ट में आपकी टेस्ट भी रखी गई है, इसी वीडियो में से क्वेश्चन वहां पे पूछे जाएंगे, तो अच्छी तरह से वीडियो देखना और पसंद आए तो लाइक कर देना। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? Vitamin C. कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? चीन में। कागज का आविष्कार कहाँ हुआ? चीन में। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो उनका नाम था सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन कहलाता है या तो कौन होता है? तो होता है राष्ट्रपति। तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है। पोंगल किस राज्य का त्योहार है? तो पोंगल जो है वो तमिलनाडु का प्रख्यात त्योहार है। गिद्दा और भंगड़ा किस राज्य का त्योहार है? तो वो पंजाब राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है। गिद्दा और भंगड़ा पूछे तो पंजाब, पोंगल पूछे तमिलनाडु, याद रखिएगा।
टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? जॉन लॉगी बेयर्ड ने। किसने किया? John Logie Baird. Bharat की पहली महिला शासिका कौन थी? तो महिला शासिका थी रजिया सुल्ताना, इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? गलफड़ों की सहायता से मछली जो है वो सांस लेती है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? भगत सिंह ने दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहां हुआ था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था, अमृतसर में, जो पंजाब राज्य का शहर है अमृतसर, वहां पर 1919 ईसा में हुआ था। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। 1939 ईसा में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो वो दल था फॉरवर्ड ब्लॉक। कौन सा दल? Forward bloc. 1857 ईसा के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो वो थे मंगल पांडे। सबसे पहले शहीद होने वाले, सबसे पहले बलिदान देने वाले कौन थे? मंगल पांडे। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू, जो सबसे पहली महिला राज्यपाल थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? संतोष यादव, दो बार चढ़ने वाली पहली महिला। ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की? राजा राममोहन राय ने की थी ब्रह्मो समाज की स्थापना। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। क्या था मूल नाम? मूल शंकर। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था, वेदों की ओर लौटो। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। वास्को डी गामा भारत कब आया था? चौदह सौ अठानवे में ईसा में आया था, 1498 ईसा में। हवा महल कहां पर स्थित है? तो हवा महल जो है वो जयपुर में स्थित है।
नेक्स्ट, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? गुरु नानक को। याद रखिएगा, यहाँ पे गुरु गोविंद सिंह नहीं आएंगे, यहाँ पे आएगा गुरु नानक। जो सिख धर्म का संस्थापक पूछा जाए तो गुरु नानक। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? या तो ऐसा पूछा जाए कि लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है, तो नाम आएगा विजय घाट। कहां पर स्थित है? तो दिल्ली में। नेक्स्ट, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष कहा जाता है। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा जाता है। सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? तो सिखों का जो प्रमुख त्योहार है वो है बैसाखी। नेक्स्ट, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? चाणक्य ने, और दूसरा नाम है उसका कौटिल्य। तो अर्थशास्त्र नामक पुस्तक चाणक्य ने लिखी थी। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? लाल बहादुर शास्त्री ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव आंबेडकर। और प्रारूप समिति की जगह पर ड्राफ्टिंग कमेटी भी यूज किया जा सकता है, तो याद रखिएगा ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव आंबेडकर। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस दिन मनाया जाता है? 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। सूर्योदय का देश के नाम से किस देश को जाना जाता है? तो सूर्योदय का देश है जापान, जहां पे सबसे पहले सूर्योदय होता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो सबसे छोटा राज्य है गोवा, क्षेत्रफल की दृष्टि से। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? ओणम है केरल राज्य का प्रसिद्ध त्योहार। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? 1911 में दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया था। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। कौन सा है? शुक्र।
भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रगीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। तो याद रखिएगा, भारत का राष्ट्रगान पूछे तो रविंद्रनाथ टैगोर जो कि है जनगण मन, और भारत का राष्ट्रगीत पूछे तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा जो है वंदे मातरम। नेक्स्ट, अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, जिससे हमें पता चले कितने लोग अच्छी तरह से वीडियो देखते हैं और कितने लोगों को इनका आंसर आता है। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहे। और दूसरी बात यह कि इसकी अगर PDF पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरी टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक भी दी हुई है, तो आप वहां से ज्वाइन होकर फ्री में इसकी PDF पा सकते हैं। टेस्ट में पहला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? दूसरा, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तीसरा, हवा महल कहां पर स्थित है? और चौथा, सूर्योदय का देश के नाम से किस देश को जाना जाता है? तो चारों क्वेश्चन के आंसर आपको क्रमशः कमेंट बॉक्स में देने हैं। आशा रखता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.